सबी लोग मेरे लिए कटा हो रहे हैं क्योंकि गर्मे में अकेला ही भाई बचाओं सबी लोग इस बार अकेला हूं तो थोड़ा बुरा लग रहा है कमी मेसूस होनी भी जायज है और अभी दीदी और मा का मास करके भरत मिला हो गया हर हर महादेव जैकाशिवी सुनात सबसे पहले दोस्तों आज की वीडियो की सुरुआत कर लेते हैं हाई हलो नमस्ते सस्तिर्यकाल प्रणाम कैसे आप सभी के हाल आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे अभी करीब दस बजने वाले हैं और आज की वीडियो की सुरुआत हो चुकी है मेरे गाउं के इन खुबसूरत नजारों के साथ मेरे गाउं का नाम है अलेत जो की देविम उत्रा खंके उत्तरकासी डिस्टिक में पढ़ता है बाकि आज सुबे सुबे अगर मौसम की बात करें तो ठीक सामने पहाड़ी पे हलका फुलका कोहरा लगा हुआ है मौसम की बात करें तो पूरे आसमान में काले बादल घिरे हुए हैं ठीक सामने उत्तरकासी के उपर हलके फुलके नीले आसमान दिखाए दे रहा है बाकि दोस्तों आज रक्षा बंदन है तो सबसे पहले आप लोगों को रक्षा बंदन की धेर सारी शुबकामनाएं जो भ गई थे राखी बांदने के लिए मामा जी के पास बाकि घर में सुबह सबह दीदी भी आ गई थी और चोटी आली दीदी तो कल आ गई थी और बड़ी वाली दीदी अभी थोड़ी देर पहले ही आई यह दीदी कैसे हो बढ़िया हो अभी इनको थोड़ा कैमरे को फेस करने की आदत नहीं है पर ठीक है दिरे दिरे पड़ जाती है पर जो हमारी छोटी आली दिदी है ये भहेंग करें चलो सही है चलो ठीक ठीक बागी चलो अफटाफर से एक बार मां को लेने के लिए चलते हैं आधे रास्ते में और अपने साथ सूरज भाई और गबू क्या हाले साथ बढ़िया और ये लोग जा रहे हैं मानपूर तक चलो जिए फटा-फट निकलते हैं रोड पे पहुंच गए हैं चलो भाई जवान हो जल्दी जल्दी बैठो चलो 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 बागी ठीक यहां पर रक्षबंदन के दिन हमारे गाउं के कुछ भाई लोग मस में से केरम खेल रहे हैं चलो सब्सक्राइब ठीक है भाई साथ और अभी मैं जैसे ही साड़ा गाउं के पास में पहुंचा ना भैंकर बारिस आ गई ये दो पूरा गिला हो गया अचानक सही इधर साइड से आगई ये बारिस भैंकर व ये तो वारिस तो रुकने से रही निकलता है फटाफट से मां रुकी हुझे है आगेर देवारियन के पास में इधर साइड देखो भाई रोड पे बिल्कुल भी वारिस की पूर्दे नहीं दिकाए दे लिए और पीछे साइड भैंकर वारिस में तो पूरा ही गिला हो गया भाई अरे वा यहां पर भाई मां यहां पर चलो यहां पर मां भी मिल गई है चले मां चले पहना दी और दिको माने मामा जी पर राकी बांद के भी आ गई हैं चलो बेठो तब आराम से चालो अब निकलते हैं यहां तो बिल्कुल भी बारिज नहीं हो रही पीछे तो भाई साहब भेंकर बारिज हो रही है यहां से देखो बिल्कुल मौसम नीला सा दिखाए दे रहा है चालो जी अभी मा को लेके मैं पहुँच गया हूँ घर पे और अभी दीदी और मा का मास करके भरत मिला हो गया है और दीदी काफी टाइम बाद मा से मुलाकात कर रही है कैसा लग रहा मा से मिलके बढ़िया लगा नी आरे वाद चालो साही है साही है अब दोस्तों एक बार गरम गरम नास्ता खा लेते हैं इन खूब सूरत नजारों के साथ तो चालो जी अभी मस करके नहा गये हैं और नास्ता भी हो गया है बाकी अब तैरी करते हैं रक्षा बंदन के इस पावन त्योहार को मनाने की बाकी आखी बांदे का जो सुब महरत है वो एक बज़े के बाद बताया हुआ है फिलाल दो बाहर जमा जम बारिस हो रही है और इस बारिस ने रक्षा बंदन का माहोल बिलकुल गड़वर सा कर दिया है और दोस्तों रक्षा बंदन जो है भाई बहन का पवित्र त्योहार रहता है पर इस बार रक्षा बंदन में ना मैं घर में अकेला भाई हूँ और चार-पांच बहने हैं तो सभी का बज़ट मेरे इस सर में आने वाला है खिर मेरे तीन और जो भाई हैं वो घर से बाहर गए हुए हैं रोजगार के लिए और घर में मैं अकेला हूँ एक भाई गुजरात में है एक भाई दिल्ली में है और एक हरिद्वार में है सभी लोग गए वे हैं और उनको टाइम नहीं लगा आने का बाकि इस बार रक्षा बंदन के लिए मैं अकेला ही घर में हूँ पिछली बार तो सभी जो भाई लोग थे घर में थे और बिल्कुल हसी मजाग के साथ रक्षा बंदन का त्योहार मनाया था और इस बार अकेला हूँ तो थोड़ा बहुत बुरा लग रहा है और इस बार इसकी वेज़े से और ज्यादा बुरा लग रहा है कि अपने दीदी को क्या दिया लग्षी ना पेशा दिया चलो जी अभी सभी लोग यहां पे इकटा हो गए हैं भाई बहन के इस पवित्र रक्षा बंधन्त मनाने के लिए यह रुच्ची है अर्चना है रजनी दीदी है और दुरगा दीदी है बीज में दक्चु है बाकी छोटी वाली दीदी नहीं आपाई किसी कारण से बाकी यहां पे दक्चु है और दक्चु की एक दीदी भी आई हुई है हेलो हेलो चलो अब राखी पहनने का काम करते हैं चारो जी सुर्वात में बड़ी दीदी से हुई है तो अब हमारे बीच पधारी है हमारी है प्यारी बुली अर्चना जय हो जय हो आज मुझे काफी गर्व मैसूद हो रहा है ऐस अब मेरी पूझा कर रहे हैं आज सबी लोग मेरे लिए कटा हो रहे हैं क्योंकि गर्मे मैं अकेला ही भाई बचाओं सबी लोग रोजगार के लिए घर से बाहार गई हो गई कि आज़ा बढ़ीया मैं तुम्हें आश्रिवाद पें आच्छा वर मिले इस जीजगी में अच्छी तरह की करों तो हमारी तरह चाप आपको सब्सक्राइब करों जोग जोग जियो आश्रिवाद दोगा अलोग नेक्स्ट आपका इंदिजारता प्रेश बेट हो हमारा आश्रीबाद तुमारे साथ हमेशा बना रहे है और रुची हमारी घर के सबसे छोटी बेहन है तो इसकी पूजा करना जायज है अज़िए आप अच्छी उन्नती करो तरकी करो त्वेल्थ में अच्छे नंबरों से पास हो अज़िए अच्छे से रक्षा बंधन का त्योहार मना लिया है और एक बार सब के साथ फोटो कीज लेते हैं और सब को पूछते हैं कि घर में अकेरा भाई हूं बाकी भाई जो घर से बहार गए हुए उनकी यार आ रही है उनकी कमी महसूस होनी भी जायज है क्योंकि रक्षा बंधन जो है भाई बहन का पवित्र त्योहार है तो बहनों को अपने भाई की कमी महसूस होती है कि भ्रेम के अगल वगल मा और चाची दिखाए दे रही थी यहां पर मा है और यहां पर चाची जी है बागी एक चोटी दक्षू की दीदी आई हुई है उपर गाउं से चालो अभी सभी की मास करके फोटो आ गई है भारत माता की अब सभी लोगों को रक्षा बंदन के अब बोलो थैंक्यों को रक्षा बंदन की सब्सक्राइबरों को रक्षा बंदन की चालो जी बहुत सारी फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर ली है बाकी अब एक बार खाना खुना खा लेते हैं और यह जो चस्मा है यह है दक्षू डोन का और कमेंट करके बताओ कैसा था लग रहा हूं और रुची सेट क्या हाल है भाई साब रुची आज बड़ी खतरनाग लग रही है मोटर लग रहे हैं देगा इसको जबना नाई नाई वह निए वह निए देना भाई भाई बहन की चालि फाप में पूरी हो गई मैं सम्वा सकता हूं ठीक है कि कुछ कहन चाओगे हमारे जो परिवार के सदश्य हैं यूट्यूब परिवार के सदश्य हैं उनको अपने कुछ भाई हैं उनको बधाईयां बड़े भाईयों को नमस्ते और रक्षा बंदन की देशारी सुप्तामनाएं और ऐसी हसते रहे और मुस्कुराते रहें और हम भी आपको हसत सब्सक्राइब है चीग है ओके सब्सक्राइब है कि एहम किर्दार हमारे गर का एक और सदर्श्य जिने हम भूल गए थे अरे बाइसाब रुग जा हादे हादे रख्षा बंदना डूगू तेरी अर्चना बहन ने तेरे लाकी बांदी चालो सब्सक्राइब देख बांदी है अर्चना ने यह देखो लोजी चोटी बेहन अर्चना ने गर्मा गरम चाई ला दिये चालो धन्यवाद अब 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 अब